हेलो, हाय, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है इस न्यू वीडियो में। आज का जो डेट है 6 अक्टूबर 2020 का है। आज थोड़े दिनों से मैं ज़्यादा एक्टिव नहीं हूँ, थोड़ा बिजी हूँ, बट uh, कुछ स्टॉक्स से मुझे अपडेट देने थे। जैसे कि इसके पहले मैंने आईटी सेक्टर के बारे में काफ़ी बार मैंने स्ट्रेस किया, आईटी सेक्टर के काफ़ी सारे स्टॉक्स भी दिए हैं, आप देख सकते हो इसमें विप्रो, टीसीएस, एम्फेसिस हो गया, अभी भी एम्फेसिस का रनअप बाकी है और, और भी कुछ स्टॉक्स दिए हैं। अभी मैं Tech Mahindra का कुछ दिया था अपडेट, अपडेट नहीं, 25 जुलाई को मैंने एक Tech Mahindra का एक लेवल्स हुआ था, उसमें मैंने हुआ था कि कोई नया बाइंग बनता नहीं है, पर जो भी कोई होल्ड रखा है वो होल्डिंग के बाद उनको क्या दिखने वाला है टारगेट आने वाले दिनों में, तब उसका अपडेट बनता है। तो आज मैं Tech Mahindra के बारे में बोलूँगा और उसका मैं बताऊंगा फर्दर उसके क्या लेवल्स पॉसिबल है, ठीक है। तभी आपको मैं चार्ट की तरफ ले चलता हूँ। जो Tech Mahindra के आपके सामने जो चार्ट है वो डेली चार्ट है, ठीक है। आपको यहाँ पे एरो दिख रहा है, ये 24 जुलाई का क्लोजिंग था कुछ तो 652, तब मैंने बोला था यहाँ तक जाने का है और ये गया है यहाँ तक, जो है कुछ तो 837 के आसपास गया है, ठीक है। और आज का अगर हाई देखने गए तो आज का हाई हो गया है 854, तो अच्छा खासा रनअप हो चुका है इसमें भी, 652 से लेके 854 ऑलमोस्ट 200 रुपये का रनअप हो चुका है। अगर परसेंटेज वाइज निकाल लीजिए, अच्छा खासा परसेंटेज हो गया। ये हो गया इन्फोसिस हो गया, टीसीएस हो गया, विप्रो हो गया, एम्फेसिस बाकी है भी, और भी कुछ है, एचसीएल टेक भी ठीक ठाक रनअप हो गया है। बट एनीवे Tech Mahindra में अभी भी दम बाकी है, ठीक है। तो हम इस वीडियो में पूरा लेवल्स दिखाऊंगा मैं आपको कौन से पॉसिबिलिटीज है। तो जो कोई मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहा है ये उन लोगों के लिए है कि जो भी मेरे वीडियोस बनते हैं वो सब एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इसमें कोई बाई या तो कोई सेल का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। तो अब चार्ट की तरफ फिर से, ये जो आज का जो एक जो कैंडल है वो एक डाउटफुल कैंडल है, बट you know जब ये देखते हो ना वैसा बुलिश रन जो काफी बुल होता है, मतलब देखो ना एक वन साइडेड ही है, अप ट्रेंड में ही है, तो ऐसे एक आध दो कैंडल अवॉइड कर सकते हैं। बट एनीवे इसका फॉलो अप कैंडल देखना काफी इंपॉर्टेंट है। तो डेली में मैं डेली का लेवल्स बताने के पहले आपको कुछ बताना चाहता हूँ कि ये अभी जो है आपके सामने Tech Mahindra का है मंथली चार्ट, ठीक है। और ये पिंक लाइन है कि मैंने रैंडमली ड्रॉ किया है, मुझे पॉसिबिलिटीज लगता है हल्का सा इसका ये आ सकता है, क्या बोलते हैं उसका रेजिस्टेंस आ सकता है। पिंक लाइन किस किसी ने नोटिस किया रहेगा डेली में तो दिख गया रहेगा, बट एनीवे आपको मैं पिंक लाइन का भी दिखाऊंगा कि डेली में क्या पॉसिबिलिटीज है, उसका रेजिस्टेंस क्या है। पर पॉसिबल वो भी है कि ब्रेक करेगा, बट एनीवे पॉसिबल और कंफर्मेशन दोनों अलग बात है, तो कंफर्मेशन का वेट करेंगे। तो अभी आपके सामने फिर से डेली लेके आ गया, ठीक है। जो 837 का जो लेवल है, जैसा कि मैं नॉर्मली बोलता हूँ दो या तीन दिन ब्रेकआउट देना चाहिए, तो अभी तक तो दो या तीन दिन हुआ ही नहीं। आज का ब्रेकआउट तो दे चुका है और 837 के लेवल के ऊपर ही क्लोज दिया है 847।
ओवरऑल डेली वीकली मंथली जो भी इंडिकेटर्स मैं देखता हूँ, मैंने पहले शेयर भी किया है इस वीडियो में, मेरे बाकी के वीडियोस में, वो कोई उसमें बेरिशनेस नहीं दिख रहा है। IT sector में अभी भी दम है। मैं जस्ट थोड़े दिन पहले मैंने IT sector और निफ्टी IT के बारे में दोनों चीज़ मैंने कंपेयर किया था और निफ्टी का बाद मैंने फॉलोअप भी किया था मेरे ट्विटर पे। तो अभी इसको क्या करना है, जिस किसने होल्ड रखा है, कम से कम होल्ड रखी है इसको seven eight hundred and thirty seven. अगर जिस किसी को फ्रेश बाई करना है तो आप अपना बाई कर सकते हो, उसको मैं वीकली लेवल्स में आपको बताऊंगा। बट ये आपको दिख रहा है यहाँ पे ये एक अपर ट्रेंड लाइन है और एक अपर ट्रेंड लाइन है, और ये जो ब्राउन लाइन है इसका एक सपोर्ट बोल सकते हो 775 के आसपास, मतलब 770 के आसपास आप पकड़ सकते हो। तो जिस किसी को फ्रेश एंट्री करना है वो एंट्री कर सकते हैं, कम से कम और एक या दो दिन क्लोजिंग दे देने दीजिए उसको, ठीक है। अगर क्लोज देता है तो अच्छी बात है। 847 के लेके दो या तीन दिन अगर आप वेट कर सकते हो तो वेट कीजिए, नहीं तो रेंज बाय कर सकते हो स्ट्रेट अवे, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। जो आज का क्लोजिंग प्राइस है 847, तो आठ सौ पचास रुपये से लेके आप यहाँ तक बाय कर सकते हो जो 777 है, ठीक है। सात सौ सत्तर रुपये का स्टॉपलॉस रखना है आपको। तभी आपको स्टॉपलॉस कितना हो गया, सात सौ सत्तर, सत्तर रुपया और ऑलमोस्ट ये अस्सी नब्बे रुपया स्टॉपलॉस है, तो अस्सी नब्बे बोला तो अच्छा खासा हो जाएगा, ऑलमोस्ट दस परसेंट, ठीक है, ठीक है, दस से बारह परसेंट के आसपास स्टॉपलॉस होगा। इसका टारगेट क्या होगा, टारगेट इसको आपको कम से कम फाइव टू सिक्स टाइम्स मिलेगा, ठीक है। तो अभी मैं आपको वीकली लेके जाता हूँ और आपको बताता हूँ। तो ये दिख रहा है आपको ये वीकली, बट याद रखना ये जो लास्ट का कैंडल है ये वीक बाकी है, वीक खत्म नहीं हुआ है। ये वीक मतलब आज का ट्यूसडे है, वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे और तीन ट्रेडिंग सेशन बाकी है। पॉसिबल है ये भी क्लोज देगा या तो आपको डिप मिलेगा, तो डिप में बाय कीजिए, इसलिए रेंज बड़ा है, ठीक है। तो हम टारगेट कैसे कैलकुलेट करेंगे, टारगेट यहाँ से कैलकुलेट करेंगे 535, तो आप राउंड फिगर पकड़ लो पाँच सौ पचास रुपये से लेके आठ सौ पचास, तो तीन सौ रुपये जाना बनता है, ठीक है। पर इससे ज़्यादा भी टारगेट जाने का पॉसिबिलिटीज है, पर फिलहाल तीन सौ रुपये का पकड़ सकते हो आप, साढ़े आठ सौ से लेके तीन सौ। पर तीन सौ रुपये जाने के पहले कुछ इसके रेजिस्टेंस बनते हैं, रेजिस्टेंस मैं आपको दिखाऊंगा। इसका जो रेजिस्टेंस है ये रेजिस्टेंस पिंक लाइन है, जैसा कि मैं आपको स्टार्टिंग में मंथली में कनेक्ट कराया था, ये 900 के आसपास है और यहाँ पे एक है साढ़े नौ सौ के आसपास। तो जो भी मैं टारगेट बोला है उसके पहले आपको दो रेजिस्टेंस मिलता है 900 के आसपास और साढ़े नौ सौ के आसपास। और पॉसिबिलिटीज वो भी है ब्रेक करना, पर इसके पहले मैं बोला हूँ पॉसिबिलिटीज और कंफर्मेशन दो अलग बात है। तो जिस किसी ने होल्ड रखा है या तो जिस किसी को पोजीशन लेना है स्टॉपलॉस के साथ जब एंट्री लोगे तो ये दो जब लेवल आएगा, दो लेवल्स, ये दो लेवल पर थोड़ा ध्यान रखना, इसको भूल मत जाना, लेके देखते रहना। ये लेवल्स अगर क्रॉस करता है तो ये Tech Mahindra अनचार्टेड टेरिटरी में आ जाएगा। अनचार्टेड मतलब इसका टारगेट का लिमिटेशन ज़्यादा है, जैसे कि मैं वीडियो के बीच स्टार्टिंग में कुछ तो हुआ था, स्टॉपलॉस टेन परसेंट का होगा, उसका target four to five times होगा, मतलब अच्छा खासा होगा, ठीक है। तो अब ये जो लेवल है साढ़े नौ सौ रुपये का, अभी आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ मंथली में, क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है ये।
सॉरी ये साढ़े नौ सौ का टारगेट नहीं, ये साढ़े नौ सौ रुपये का रेजिस्टेंस यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे 2014 में कुछ इंपॉर्टेंट इसने क्या बोलते हैं इसको रेजिस्टेंस लिया था तो एक रेजिस्टेंस बन सकता है। तो ये साढ़े नौ सौ होने के बाद जो टारगेट बनता था वो टारगेट जाने के बाद आपको दिख रहा है साढ़े नौ सौ एक बार ब्रेक करे तो कुछ बचेगा नहीं इसमें, ये सीधा इसका यहाँ तक जाने का चांसेस है, फोर्टीन हंड्रेड तक जाने का चांसेस है। तो ये फोर्टीन हंड्रेड बोला तो कब जाएगा, कैसे जाएगा, फिर से टाइम फ्रेम के बारे में कोई आइडिया नहीं, क्योंकि मैं कभी टाइम फ्रेम बताता नहीं हूँ, बताता नहीं in the sense time frame मेरे को कभी जमा नहीं कैलकुलेशन करने को, लोग करते हैं कैलकुलेशन, मुझे उसके बारे में कुछ आइडिया नहीं है। तो पॉसिबिलिटीज है Tech Mahindra का जाने का। इसके पहले मैंने इन्फोसिस के बारे में भी बोला था, इन्फोसिस भी अनचार्टेड टेरिटरी में है, तो जिस किसने भी इन्फोसिस रखा है, मेरे लास्ट के जो भी मैंने वीडियोस बनाए थे इन्फोसिस के हिसाब से, तो आप कैरी कीजिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ। अगर आपको ऐसा लगा कि उसके बारे में कुछ चाहिए अपडेट वगैरह तो मैं कोशिश करूंगा देने के लिए, पर इसमें मैंने चार्ट जस्ट अभी देखा इसमें मुझे कुछ दिखा नहीं चार्ट में, तो कैरी कीजिए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस। तो ये ओवरऑल मेरा डिस्क्लेमर है Tech Mahindra के बारे में। Tech Mahindra में अभी जिस किसी को फ्रेश एंट्री करना है वो एंट्री का लेवल मिल गया है, ठीक है। या तो जिस किसी ने पहले बाई करके रखा है लोअर लेवल्स में या तो कोई भी लेवल्स में, उसके लिए जो अभी मैंने जो स्टॉपलॉस बताया वो स्टॉपलॉस अगर आप उसमें रख सकते हो, आपके जो भी लो में बाय किया है वो अपना स्टॉपलॉस वो यूज कर सकते हो, या तो जो कोई नया ट्रेड करेगा तो ऑलरेडी स्टॉपलॉस टारगेट वगैरह के साथ है सब, ठीक है। अभी तक ये ऐसा दिख रहा है, अगर इसमें कुछ रिवर्सल आता है या तो मैं मिस आउट करता हूँ, या तो कोई जो भी लिया है, जैसे कि बाकी लोग आप कुछ ना कुछ कमेंट सेक्शन में पूछते हो वैसे पूछ सकते हो, मैं कोशिश करूंगा इसको ट्रैक में रखना, अगर क्योंकि काफी सारे स्टॉक्स होते हैं उसमें अगर ये मिस हो गया तो, बट याद रखना जो भी रेजिस्टेंस बोले वो रेजिस्टेंस को भी याद रखना, ठीक है। और अपना स्टॉपलॉस ट्रेल करते जाना और टाइम टाइम पे प्रॉफिट बुक करते जाना। मैं कोशिश करूंगा कि आने वाले दिनों में निफ्टी के बारे में भी अपडेट देने के लिए। तो जिस किसी को वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आपको ऐसा लगा किसी दोस्त के साथ शेयर करना तो आप शेयर भी कर सकती हो। Thank you.